उत्तर प्रदेश में पिछले पाँच वर्षों से शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो पाया है। अभ्यर्थी जमीनी धरातल से लेकर के सोशल मीडिया हर वो सहारा, हर वो हथकंडा अपना रहे हैं ताकि सरकार तक आवाज़ पहुंचे और इसको लेकर के एक दबाव बने जिस प्रकार से लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं। जिस प्रकार से रोजगार के मुद्दे पर चाहे केंद्र सरकार हो या फिर राज्य की सरकार हो, हमेशा घिरी रहती है, उसी क्रम में अभ्यर्थी दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब अभ्यर्थियों को समझ में आ चुका है कि बिना शिक्षा सेवा चयन आयोग के कोई भी भर्ती होने वाली नहीं है, इसलिए अब अभ्यर्थियों की मांग नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को गठित करने के लिए उठने लगी है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, आज अभ्यर्थियों के द्वारा ट्विटर एक कैंपेन चलाया गया था जो कि पूरे देश भर में, इंडिया में ये ट्रेंडिंग में था। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे लगभग बहत्तर हजार ट्वीट्स के साथ ये ट्रेंडिंग में था। हैशटैग योगी जी शिक्षा आयोग का गठन करो। अभ्यर्थियों के द्वारा भी एक समय निर्धारित कर दिया गया है कि इतने दिन में अगर शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो जाता है तब तो ठीक है, अन्यथा की कंडीशन में अभ्यर्थी फिर से मजबूर होंगे आंदोलन करने के लिए। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आयोग के वियोग में छात्रों ने काफी समय काट दिया है। उत्तर प्रदेश सरकार और शिक्षा विभाग आयोग के नाम पर लेट लतीफी कर भर्तियों का विज्ञापन निकालने से बच रही है। अगर दस दिन के अंदर आयोग पर सही निर्णय विभाग नहीं लेता है तो हम आंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे। ये अभ्यर्थियों के द्वारा अपनी मांग उठाई जा रही है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के। ये टाइमिंग इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि आज दिनांक 23 जुलाई 2023 की तिथि है और कल दिनांक 24 जुलाई 2023 बहुत ही महत्वपूर्ण है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश में माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट में उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग से संबंधित एक मामला विचाराधीन है, जिसमें माननीय कोर्ट ने उत्तर प्रदेश राज्य सरकार से अपना हलफनामा दायर करने के लिए बोला था कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में इतनी देरी क्यों की जा रही है। अगर नया शिक्षा सेवा चयन आयोग गठित नहीं हो पा रहा है तो एटलीस्ट पुरानी भर्तियां जो है वो पुराने आयोग से ही पूरी क्यों ना करा दी जाएं। कब तक सालों साल इसका इंतजार किया जाएगा। टीजीटी पीजीटी 2022 की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुए हो चुका है लगभग एक साल से ज़्यादा, अभी तक इसके लिए परीक्षा की तिथियों की घोषणा तक नहीं की गई है, नए आयोग का वेट किया जा रहा है। तो इन सबको लेकर के एक महत्वपूर्ण सुनवाई 24 जुलाई 2023 को होना प्रस्तावित है, जिसमें राज्य सरकार को अपना पक्ष रखना है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की स्थिति को लेकर के। एक उम्मीद है कि जिस प्रकार से अभ्यर्थियों का दबाव तो खैर नहीं माना जा रहा है आ, शिक्षा के अधिकारियों पर, लेकिन कम से कम कोर्ट का दबाव जरूर होगा, जिसकी वजह से शिक्षा के अधिकारी वहां पर अपना जवाब जरूर दाखिल करेंगे कि आखिर नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की वर्तमान स्थिति क्या है। इससे थोड़ा बहुत आइडिया जरूर लग जाएगा कि सरकार किस तरफ आगे बढ़ रही है शिक्षक भर्ती को लेकर के या फिर शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के, क्योंकि शिक्षा विभाग की लगातार बैठकें तो चल रही है लेकिन आयोग को मंजूरी नहीं मिल पा रही है। इससे अभ्यर्थियों के मन में ये विश्वास नहीं बन पा रहा है कि वाकई में शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के शिक्षा के अधिकारी गंभीर हैं या फिर सिर्फ और सिर्फ समय काटा जा रहा है। तो कल 24 जुलाई 2023 का दिन बहुत महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश के सभी बीएड बीटीसी कंप्लीट करने वाले अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि कम से कम सरकार का स्टैंड कल क्लियर हो सकता है नया शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।